स्वागत है आपका SH CLASSES में। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। जैसे कि पता होगा दोस्तों, आप लोग का यहाँ पे क्लास 6 to 8 TRE का जो भी एग्ज़ाम्स था आप लोग का, उसका आंसर की यहाँ पे जारी कर दिया गया है, ठीक है। तो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास 6 to 8 का जनरल पेपर का सोल्यूशंस देखने वाले हैं। आज से अब आप लोग का यहाँ पे रेगुलर क्लास आने वाले हैं। ये जो सारे क्लास होने वाले हैं वो TRE 4 के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि इसमें आप लोग को पता चलेगा कि आखिर में किस तरीक़ा से यहाँ पे बीपीएससी सवाल पूछ रहा है और आपको किस तरीक़ा से स्ट्रेटजी रखना चाहिए कि ताकि जनरल पेपर में TRE 4 के अंदर में आप लोग का यहाँ पे अच्छे से मार्क्स स्कोर कर पाएँ, ठीक है। जैसे कि पता होगा जो TRE 4 का आपका वैकेंसीज आने का ज़्यादा चांसेज है वो आपका यहाँ पे अक्टूबर मास में या नवंबर मास में आप लोग को यहाँ पे इसका वैकेंसीज देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जो भी यहाँ पे 6 to 8 के लिए लोग तैयारी कर रहे हैं, एक बार ये ज़रूर देखें वीडियो कि आखिर में 6 to 8 में जनरल पेपर से किस प्रकार के सवाल यहाँ पे पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो सीधे चलते हैं अपने हम क्वेश्चंस के ऊपर में कि आखिर में सवाल आप लोग का वहाँ पे किस तरीक़ा से देखने को मिलते हैं, ठीक है। जैसे ही अगर कि हम आते हैं यहाँ पे 6 to 8 का पेपर मैं आप लोग के सामने ही यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ओपन में आइएगा तो जैसे कि पता होगा, एक बार मैं ओवरव्यू पहले बता देता हूँ कि क्या पैटर्न रहता है बीपीएससी एग्जाम का, क्योंकि TRE में बहुत सारे लोग यहाँ पे न्यू कैंडिडेट भी अपीयर होंगे। जैसे कि पता होगा जो TRE का आपका यहाँ पे एग्ज़ाम होता है उसमें आप लोग क्या 150 सवाल पूछा जाता है। कितने सवाल? 150 क्वेश्चंस रहते हैं, जिसमें कि आपका जो 30 सवाल रहते हैं वो यहाँ पे हिंदी का सवाल पूछा जाता है। किस चीज़ का? तो हिंदी का यहाँ पे सवाल पूछा जाता है। बाकी जो अगर के यहाँ पे देखिएगा जो 40 सवाल रहते हैं वो जीएस का सवाल रहते हैं, और जो 80 सवाल रहते हैं वो आपका सब्जेक्ट से सवाल रहते हैं, ठीक है। जो ये हिंदी का पेपर आता है इसमें आपका 8 मार्क्स का यहाँ पे ये इंग्लिश भी पूछा जाता है, और टोटल ओवरऑल मिला के 30 नंबर का हिंदी और इंग्लिश यहाँ पे पूछा जाता है, जो कि आपका केवल क्वालिफाइंग मार्क्स रहता है। इसमें अगर कि आप 9 नंबर लेकर आते हैं तो यहाँ पे पास हो जाते हैं। बाकी 40 नंबर में आप लोग का आप लोग का सब कुछ पूछा जाता है, मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस वगैरह सब कुछ पूछा जाता है, करंट अफेयर वगैरह। 80 मार्क्स जो होंगे आपका सब्जेक्ट पेपर से होंगे, तो इससे 40 नंबर और 80 नंबर ये दोनों से आप लोग का मेरिट बनता है। इसमें जितना नंबर आइएगा उसी से आपका नौकरी मिलेगा। तो आज हम इस जो पेपर ये डिस्कस करने वाले हैं ये 6 to 8 SST का जो 40 नंबर का यानी कि 40 जो नंबर का जो जीएस पूछा जाता है उसका ये पेपर होने वाला है, ठीक है। तो इसको हम आपको एक एक करके सारा क्वेश्चंस का सोल्यूशन देते चलेंगे, ताकि जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं आने वाले एग्जाम के लिए वो अपना बेहतर प्रदर्शन कर सके। उसमें पहला सवाल देखिएगा, इसमें पूछा गया था एक्स के पावर फोर प्लस वाई के पावर फोर बराबर सत्रह, एक्स प्लस वाई बराबर एक और x square y square minus two x y.
इस सवाल को अगर आप फॉर्मूला से बनाइएगा तो बहुत समय लग जाएगा। तो इस सवाल को बनाने के लिए हम यहाँ पे इस चीज़ का यूज करेंगे, x प्लस वाई बराबर वन। ऐसा हम x और y को वैल्यू रखेंगे जो कि इसको सेटिस्फाई कर पाएँ। अगर के हम यहाँ पे x के वैल्यू दो रखते हैं और y के वैल्यू यहाँ पे माइनस वन रखते हैं तो ये हमारा ये वैल्यू मतलब सेटिस्फाई करता है। और साथ ही साथ इसमें भी अगर के हम करते हैं x के पावर फोर प्लस वाई के पावर फोर बराबर सत्रह में, तो यहाँ पे देखिएगा तो अगर के दो दोनों के चार में आठ दोनों के सोलह ये हो जाएगा और x के पावर फोर प्लस वन करेगा तो ये भी सत्रह हो जाएगा। यानी कि यहाँ से ये देखने को मिलता है कि जो x का वैल्यू है y का वैल्यू है, दोनों यहाँ पे सेटिस्फाई कर रहा है। तो डायरेक्ट हम इसका यहाँ पे उसमें जो पूछ रहा है उसमें हम यहाँ पे पुट कर देंगे। दो का यहाँ पे x के जब बराबर दो रखेंगे तो एक्स स्क्वायर यानी कि चार हो जाएगा और y की जगह माइनस वन रखेंगे तो ये यहाँ पे वन हो जाएगा, फिर माइनस ये होगा और यहाँ पे दो गुना में करेंगे तो x के दो और यहाँ पे एक है माइनस में, तो यानी कि इसका जब हल करेंगे तो हमारा एट आंसर आ जाएगा और यही आप लोग का यहाँ पे टिक करना था, ठीक है। अगर के फॉर्मूला से आप लोग बनाइएगा तो हो सकता है इसमें ज़्यादा समय लगे, लेकिन अगर कि आप डायरेक्ट लिखिएगा तो इसको दस सेकेंड के अंदर में ये सवाल को आप बना सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल में जैसे ही आइएगा, एक सवाल आप लोग से यहाँ पे पूछा गया था कि निम्न ऑक्साइड में कौन सा जल में घुलनशील है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो कैल्शियम ऑक्साइड होगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पे ये करेक्ट आंसर आपका होगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। इसका जो पीडीएफ है दोस्तों याद रखिएगा, इसका जो पीडीएफ मैं अपने Telegram channel पर भेज दूंगा, तो जाकर वहां से आप लोग इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन में आइएगा तो सवाल एक पूछा गया था कि भारत में घड़ियाल प्रजनन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है। करंट अफेयर से था, इसका जो राइट आंसर था यहाँ पे मुरैना मध्य प्रदेश के अंतर में अंतर्गत में इसको स्थापित किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल फिर मैथ का क्वेश्चन से पूछा गया था, बहुत ही बेहतरीन सवाल था, नॉर्मल ही सवाल था, कितने वर्षों में पचहत्तर सौ रुपये आठ प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से यहाँ पे दुगनी हो जाएगी। देख ठीक है, देखिए साधारण ब्याज की दर से है आठ प्रतिशत यहाँ पे दर दिया गया है और बोल रहा है दुगनी हो जाए, तो ये कोई सा भी राशि होगा तो आठ प्रतिशत की दर से दुगना उसको होना ही है, चाहे पचहत्तर सौ की जगह पर दस हज़ार रुपये हो चाहे बीस हज़ार रुपये हो। तो यहाँ पे तो हमको ये जो अमाउंट दिया गया इससे कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। ये पूछ रहा है कि दुगना हो जाए, यानी कि जो मेरा पहले से अमाउंट एक होना चाहिए उसको दुगना यानी कि दो होना चाहिए। तो यहाँ से देखिएगा ऐसा ही हमारा एक हो जा रहा है, टोटल प्रिंसिपल एक है और टोटल में हंड्रेड यहाँ पे है और यहाँ पे टाइम कितना दिया है आठ प्रतिशत दिए हैं। अगर कि आप इसको यहाँ पे कैलकुलेशन करते हैं तो बारह दशमलव पाँच वर्ष ये यहाँ पे राइट आंसर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर एक में यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर कि आप कंपटीशन में यहाँ पे जब एग्जाम देते हैं तो बनाते हैं तो आपका समय बचता है, ठीक। अगला सवाल यहाँ पे पूछा गया था आपसे, क्या पूछा गया था कि सुभाष चंद्र बोस किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। तो कब बने थे? वो एक बने थे उन्नीस सौ अड़तीस में भी बने थे और उन्नीस सौ उनचालीस में भी बने थे। तो इसका जो राइट आंसर होगा उपयुक्त में से एक से अधिक, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ये करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल जो पूछा गया था आपका कि नेक्स्ट जो सवाल यहाँ पे देखिएगा पूछा गया था कि हाल ही में नेपाल सरकार द्वारा किस शहर को देश की पर्यटन राजधानी घोषित किया गया, तो वहाँ पे नेपाल का एक शहर है पोखरा, वहाँ पे ये चीज़ किया गया था, तो आप लोग याद रखिएगा। ऐसा ऐसी सवाल आपका टी आर ई फोर में भी यहाँ पे पूछा जा सकता है, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, बहुत ही बेहतरीन सवाल पूछा गया था। देखिए I N M का जो सवाल पूछा गया है कि नॉर्मल ही सवाल उसमें पूछा गया, ज़्यादा वहाँ पे हार्ड सवाल नहीं पूछा गया है, लेकिन जो उसका ऑप्शंस है ना बहुत ही कंफ्यूजिंग ऑप्शंस दिए हुए हैं। अब यही सवाल में देखिए कि साइमन कमीशन का गठन कब हुआ होगा, तो आप लोग में से मोस्टली लोग जानते हो कि साइमन कमीशन का गठन उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था, लेकिन अगर के देखिएगा ना तो बहुत ही नज़दीकी में यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए दिया गया है कि आठ नवंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस, आठ नवंबर उन्नीस सौ उनतीस, आठ दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस, इनमें से एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं। नीचे में अगर के देखिएगा तो आप लोग का एक और ऑप्शंस भी दिया गया है कि उपयुक्त में से कोई नहीं। अगर के एग्जैक्ट देखिएगा कि साइमन कमीशन का गठन कब हुआ है तो आप लोग याद रखिएगा आठ नवंबर उन्नीस सौ सत्ताईस के बीच में इसका गठन हुआ था। अगर के ऑप्शन में देखिएगा तो कहीं भी नहीं दिया गया और मैक्सिमम नाइन्टी परसेंट जो लोग हैं आपका जो आंसर यहाँ पे आठ दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस मार के आए थे, जो कि यहाँ पे गलती हो गया, ठीक है। तो इसका जो राइट होगा उपयुक्त में से कोई नहीं, यही इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल में जैसे ही आइएगा, अच्छा सा सवाल है कि निम्न में से कौन सा अमोहमिक प्रतिरोध का प्रतिनिधित्व करता है, यानी कि जो ऐसा प्रतिरोध जो ओम का नियम का फॉलो नहीं करता है। तो आपको पता होना चाहिए नाइक्रोम फॉलो करता है, ता, ता, यहाँ पे तांबा ही फॉलो करता है। तो यहाँ पूछ रहा है कि गैर अहोमिक यानी कि जो नियम का पालन नहीं करता है, तो torch light option number C बिल्कुल यहाँ पे ये करेक्ट आंसर होगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल में जैसे ही आइएगा, बहुत ही बेहतरीन सवाल पूछा गया था आपके एस सी आर टी और एन सी आर टी से कि भारत में ज्वारीय एवं तरंग ऊर्जा उत्पादन के लिए अधिक अनुकूल परिस्थितियाँ कहाँ पे पाई जाती है, ठीक है। ऑप्शन ए में देखिएगा खंभात की खाड़ी में, गंगा नदी में, कच्छ की खाड़ी में, मन्नार की खाड़ी में। और सबसे इसमें कंफ्यूजिंग पॉइंट क्या है ना कि जो ये अनुकूल परिस्थितियाँ पाई जाती हैं वो खंभात की खाड़ी में भी पाई जाती हैं, कच्छ की खाड़ी में पाई जाती है और यहाँ पे मन्नार की खाड़ी में भी पाई जाती है। लेकिन और सवाल में देखिएगा, जैसे कि इस सवाल में देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं कि उपयुक्त में से एक से अधिक, लेकिन इसमें कोई भी यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिए गए उपयुक्त में से अधिक। लेकिन जो सबसे ज़्यादा सबसे अच्छा उत्तर माना जाता है और जो सबसे अनुकूल परिस्थितियाँ पाई जाती हैं वो खंभात की खाड़ी में पाई जाती है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ पे, जो कि राइट आंसर बीपीएससी ने भी यही सवाल लिए हैं, ठीक है। अगला सवाल मैथ के क्वेश्चंस आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। यहाँ पे एक नंबर्स दिए गए हैं zero point zero three one two five और माइनस दो के पावर पाँच है, इसका निकालना है। तो इसको निकालने के लिए किस तरीका से करें, अगर आपको पता होगा इकतीस के पावर जो पच्चीस दिया गया, अगर के पाँच के पावर में हम पाँच कर देंगे तो ये हो जाएंगे और नीचे में जो आएगा यहाँ पे दस हो जाएगा, ठीक है। तो ये पावर में पाँच हो जाएगा और आइएगा तो यहाँ पे माइनस दो बटा पाँच, तो यहाँ से ये पाँच और ये पाँच खत्म हो जाएगा, पाँच दूनी के दस यानी कि एक बटा दो के पावर में यहाँ पे माइनस दो होगा, जो कि ये उत्तर कितना हो जाएगा चार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी ये करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल आइएगा इकतालीस नंबर क्वेश्चंस।
इकतालीस नंबर क्वेश्चन में दिया गया है कि भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत बिहार विधान परिषद के प्रथम निर्वाचित सभापति कौन थे? तो जो सबसे पहले निर्वाचित सभापति थे वो राजीव रंजन सिन्हा जी थे। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल ये करेक्ट आंसर होगा। ठीक, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल बहुत ही बेहतरीन सवाल दिया था, लंबा चौड़ा सवाल था, देख लीजिए क्या दिया है कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने हाल ही में विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार के क्षेत्र में राष्ट्रीय पुरस्कारों के एक नए सेट की घोषणा की, जिसे राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार से नाम के नाम से जाना जाता है, जिसके लिए सभी श्रेणियों के पुरस्कारों के लिए पुरस्कार समारोह हर साल आयोजित किया जाएगा। कब आयोजित किया जाएगा? तो वो जो आयोजित किया जाएगा 23 अगस्त को। 23 अगस्त को क्या होता है कि राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के दिन ये यहाँ पे आयोजित किया जाएगा, जो कि बीपीएससी ने भी सही उत्तर माना है इसको। ठीक है, अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल आइएगा, ये सवाल तो अभी तक में सबसे फेवरेट सवाल रहा है बीपीएससी का। अगर के देखिएगा तो ये टीआरई वन में भी मल्टीपल टाइम ये सवाल पूछा गया था, टीआरई टू में भी पूछा गया था, टीआरई थ्री में जो एग्जाम कैंसिल हो गया था उसमें भी पूछा गया है, और फिर यहाँ पे टीआरई थ्री में भी ये सवाल पूछा गया है। तो इस तरीके का सवाल आपको गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे ये न सवाल समझिए कि नंबर बनाने के लिए सवाल दिए जाते हैं। अगर कि आप इस तरीके के सवाल में अगर गलत करते हैं तो समझिए कि आप बहुत पीछे रह जाइएगा। सवाल दिया गया है केंद्रीय विधानसभा में हानि रहित बम किसने फेंका था? तो यहाँ पे जो फेंके थे वो बटुकेश्वर दत्त ने यहाँ पे फेंके थे। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ये करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए यहाँ पे दिया गया है, क्या सवाल दिया गया है कि सवाल है कि प्रति व्यक्ति प्रतिवर्ष जल उपलब्धता के आधार पर भारत का विश्व में कितना स्थान है, यानी कि एक व्यक्ति को कितना जल उपलब्ध है इसके आधार पर विश्व में भारत का कितना स्थान है, तो 133वां स्थान है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल देखिएगा तो यहाँ पे एक बहुत ही बेहतरीन सवाल दिया गया है कि एक बटा पाँच के पावर में थ्री एक्स दिया गया है, और यहाँ पे देखिएगा तो ये दिया गया है आठ। अगर क्या इसको अच्छे से हम लिखते हैं तो क्या हो जाएगा, आठ बटा में यहाँ पे एक हज़ार हो जाएगा, हो जाएगा ना। तो इसको दो बटा में अगर के हम दस करेंगे तो इसको यहाँ पे हम तीन लिख सकते हैं, तो ये तीन से और ये तीन कट जाएगा, दो बटा पाँच यहाँ पे कट जाएगा, तो ये एक बटा पाँच एक बटा पाँच हो गया। और तो यहाँ पे पूछ रहा है यानी कि एक्स के वैल्यू हमारा कितना आया, एक आ गया, और यही पूछ रहा है कि जीरो दशमलव पाँच के पावर में एक्स यानी कि एक्स वैल्यू वन, तो वही हमारा उत्तर हो जाएगा। तो जीरो दशमलव पाँच ये करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल जैसे ही आइएगा, आपसे सवाल एक पूछा गया था, क्या सवाल पूछा गया, जैसे कि यहाँ पे देख लीजिए कि बिहार दिवस जो मनाया जाता है किस खुशी में मनाया जाता है, तो इस दिन यानी कि 22 मार्च को बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग होने के उपलक्ष्य में बिहार दिवस मनाया जाता है, आप लोग याद रखिएगा। ठीक है।
नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन सवाल पूछा गया था करंट अफेयर से आपका कि सिनेमा में आजीवन योगदान के लिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है। तो ये जो सम्मानित किया गया है वाहिदा रहमान जी को सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ये करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, अड़तालीस नंबर जो क्वेश्चन है इस तरीके का क्वेश्चन ना बच्चों को बहुत टाइम टेकिंग लेता है, ठीक है। इसमें बहुत सारे लोगों को यहाँ पे बहुत ज़्यादा ये टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो यहाँ पे हम इसको बहुत ही बेहतरीन तरीक़ा से आपको बताएंगे कि परीक्षा में आखिर में इस तरीक़ा के सवाल को आपको किस तरीक़ा से वहाँ पे हल करने होते हैं। यहाँ पे देखिए एक दिया गया है कि इनमें से कौन सा सही है, ठीक है। तो सबसे पहले इस तरीके के सवाल में आप लोग का जो भी यहाँ पे नीचे का होता है यानी कि जो हर होता है उसको हमको बराबर करना होता है। बराबर करने के लिए क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, उसको हम एलसीएम लेंगे। तो यहाँ पे एलसीएम ले लेते हैं छत्तीस, अठारह, पैंतालीस और यहाँ पे साठ। जब हम इसको एलसीएम लेंगे तो कितना लेंगे, अठारह दूना के छत्तीस, यहाँ पे अठारह एकम अठारह और यहाँ पे नौ हो गया तो केवल पाँच लिखेंगे और छः दूनी के बारह और ये पाँच हो जाएगा हमारा साठ, यानी कि ये हमारा एलसीएम होगा, ठीक है। तो इसको हम करने के लिए अब क्या करेंगे, नीचे में देखिएगा तो यहाँ पे दिया गया है इकतीस बटा छत्तीस, सत्रह बटा अठारह, छत्तीस यानी कि अठारह दूनी के छत्तीस, तो इसमें हम यहाँ पे पाँच से गुना कर देंगे, ठीक है। अगला अठारह है तो पाँच दूनी यहाँ पे हम दस से गुना कर देंगे और यहाँ पे पैंतालीस दिया गया है तो यानी कि नौ यहाँ से निकलेगा, तो नौ निकलेगा तो बचेगा दो, तो दो दूनी के चार, तो इसमें हम यहाँ से चार से गुना कर देंगे। बाकी साठ है तो यहाँ पे अगर कि इसको हम करेंगे छः छः थ्री अट्ठारह, ठीक है। तो यहाँ पे साठ करना है तो छः दूनी के बारह पच्चीस साठ, तो इसमें हम यहाँ पे तीन से गुना कर देंगे, ठीक है। अगर इसमें कीजिएगा तो आपका जो वैल्यू आने वाला है, जो पहला आएगा ये पाँच होगा, पाँच तीन पंद्रह, एक सौ पचपन, ठीक है, एक सौ सत्तर, ठीक, चार तीन बारह के दो, चार चौके सोलह, एक सत्रह, एक सौ बहत्तर और नौ तीन सत्ताईस के सात हासिल दो, पाँच तीन पंद्रह, दो सत्तर, यानी कि यह देखिएगा तो इस तरीका से यही, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। इस सवाल को बनाने के लिए सबसे बेहतरीन तरीका यही है कि नीचे वाले को जो भी चीज़ है उसका आप एलसीएम निकालिए और जितना भी एलसीएम आ रहा है सबको नीचे से ऊपर नीचे इसको गुना करते जाइए, हो जाएगा। और एक और आसान तरीका हम आपको बताते हैं, तो ये तो थोड़ा सा ज़्यादा मतलब आपका जो अंश और हर ज़्यादा वैल्यू में दे दिया, तब अगर के मान चलिए यहाँ पे दे दे आपका कि दो बटा पाँच, एक बटा तीन, चार बटा छः, इस तरीका का जो दिया रहेगा तो उसको कैसे करना है। तो देखिए इसमें आपको तिरछा तिरछी गुना यानी कि आपको करना है, जैसे तीन दूनी के यहाँ पे छः करते हैं और पाँच एकम पाँच करते हैं, ठीक है, यहाँ पे यानी कि पाँच करते हैं, तो ये जो छः ज़्यादा आ रहा है तो मतलब कि यहाँ पे दो बटा पाँच, एक बटा तीन से ये बड़ा है, ठीक है। उसी तरह अगर मान चलिए दो बटा पाँच यहाँ पे बड़ा हुआ तो अब चार बटा छः में हम देखते हैं कौन सा बड़ा होगा, तो छः दूनी के ये बारह होगा, पंचों के बीस ये हो जाएगा, यानी कि चार बटा छः यहाँ पे ये हमारा बड़ा हो जाएगा, चार बटा छः, दो बटा पाँच और इससे यहाँ पे एक बटा तीन, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, जो कि अगर प्रैक्टिस अच्छे से कर लेते हैं तो एग्जाम में आपका सवाल कभी गलत नहीं होगा, ठीक है। अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं।
उनचास नंबर सवाल में आइएगा, एक सवाल दिया गया था कि हमारे शरीर में मलेरिया परजीवी का भंडारण स्थल कहाँ पे है? तो इसका जो भंडारण स्थल है वो पलिया है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ये करेक्ट आंसर होगा। देखिए सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे आपको पढ़ने का साइंस में ज़रूरत है वो बायोलॉजी से सवाल अच्छा खासा यहाँ पे पूछा जा रहा है, इसीलिए आप लोग बायोलॉजी पर अच्छा खासा ध्यान दीजिए, क्योंकि सवाल भी अच्छे तरीक़ा से पूछे जाएंगे और कैसे ही पढ़िएगा तो आपसे वहाँ पर नहीं हो पाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल में जैसे ही आइएगा, पचास नंबर क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं कि प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए अफ्रीकी सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो जो अफ्रीकी संघ का सम्मेलन जो आयोजित किया गया था ये उन्नीस सौ अड़सठ में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं। और अगला सवाल जो दिया गया है, निम्न में से कौन सा कोलाइड नहीं है? तो जो कोलाइड नहीं है वो सिरका है। ठीक है, बाकी रक्त जो होता है वो कोलाइड का उदाहरण है, धुआं जो होता है कोलाइड का उदाहरण होता है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये सवाल देखिएगा तो अगर क्लास दस का ये जो सवाल दिया गया क्लास दस का जब ज्योग्राफी पढ़िएगा S C R T book का खास करके, तो उसमें ये सवाल दिया गया है कि मैंगनीज़ का उपयोग कहाँ किया जाता है। उसका जो उपयोग किया जाता है फोटोग्राफी में भी किया जाता है, माचिस उद्योग में भी किया जाता है और बैटरी उत्पादन में भी किया जाता है। तो इसका जो ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा उपयुक्त में से एक से अधिक, यहाँ पे बिल्कुल ये करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल जैसे ही आते हैं, नेक्स्ट सवाल में देखिए क्या बोला गया है यहाँ पे कि निम्न में से शरीर का कौन सा अंग शरीर का आ, संतुलन को नियंत्रित करता है? तो जो शरीर के संतुलन को नियंत्रित करता है ना, उसका जो काम होता है वो कान का यहाँ पे होता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि सेरिबेलम होगा, सेरिबेलम नहीं होगा, उसका कुछ और काम होता है। जो राइट आंसर होगा कान ही होगा इसका। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। चौवन नंबर क्वेश्चन, चौवन नंबर क्वेश्चन में जैसे ही आइएगा सवाल दिया गया है कि श्वसन क्रिया के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। तो सबसे ऑप्शन नंबर सी में देखिएगा तो यही कथन सत्य है। इसमें क्या दिया गया है कि ऊर्जा स्रावित होती है तथा एटीपी के रूप में भंडारित होता है। ठीक है, जैसे कि पता होगा शरीर में जो ऊर्जा भी भंडारित होता है वो एटीपी के रूप में भंडारित होता है। यहाँ पे देखिए एडीपी लिखा हुआ है जो कि गलत होगा, जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे होगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल पचपन नंबर क्वेश्चन में आइएगा तो दिया गया है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो याद रखिएगा ये जो किया गया था सर विलियम जोन्स के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में किया गया था। तो आप लोग इसको भी अच्छे से याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है छप्पन नंबर क्वेश्चन कि दिया गया है कि पानी का, भारत में पानी का सर्वाधिक उपयोग किस प्रयोजन के लिए किया जाता है? सिंपल सी बात है, और कि आपको कोई ऐसे भी पूछेगा कि भारत में सबसे ज़्यादा पानी का यूज कहाँ पे होता है, तो नॉर्मल सी बात है जो सबसे ज़्यादा पानी का यूज होगा सिंचाई में होगा। भारत वैसे भी कृषि प्रधान देश है, सबसे ज़्यादा पानी जो उपभोग होते हैं वो सिंचाई में ही होता है। घरेलू या उद्योग में यहाँ पे उतना यूज नहीं होता है, तो जो सबसे ज़्यादा यूज होता है वो सिंचाई में यूज होगा, तो उसका वो राइट आंसर होगा। अब देखिए ये संतावन नंबर क्वेश्चन, जैसे मैंने बटुकेश्वर दत्त वाला क्वेश्चन बताया कि बीपीएससी के लिए वो फेवरेट क्वेश्चन हैं, उसी तरह ये भी जो सवाल है ना बीपीएससी के लिए फेवरेट क्वेश्चन है। अभी तक जितने भी परीक्षा हुए हैं, टीआरई वन हो, टीआरई टू हो या टीआरई थ्री हो, इसमें ये सवाल पूछा ही गया है। यहाँ तक तो मल्टीपल टाइम पूछा गया है। अभी टीआरई थ्री में भी ये सवाल पीआरटी में भी पूछा गया है, 6 to 8 में भी पूछा गया है। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन किस वर्ष हुआ था? तो ये जो हुआ था सत्रह मई सत्रह मई उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में हुआ था। आप लोग याद रखिएगा, ये सवाल बार बार पूछा जाता है, इसीलिए मोस्ट रिपीटेड ये क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल यहाँ पे मैथ के क्वेश्चंस आपके आ रहे हैं। क्या सवाल दिया गया है कि दो संख्याओं का अनुपात चौदह अनुपात पच्चीस है, यदि उनके बीच का अंतर दो सौ चौंसठ है तो दोनों संख्याओं में से छोटी संख्या कौन सी है? यानी कि दो संख्या का अनुपात दिया गया है चौदह अनुपात यहाँ पे पच्चीस दिया गया है। ठीक है, तो इसका अंतर भी दिया गया है यानी कि दो सौ चौंसठ। तो दो सौ चौंसठ जो अंतर दिया गया है वो किसका दिया गया है, यानी कि इस ये दोनों का अंतर का, यानी कि ग्यारह का। अगर हम इसको करते हैं ग्यारह दूनी के बाईस, ग्यारह चौ चौवालीस, यानी कि एक का वैल्यू आ गया चौबीस, छोटी संख्या यानी कि चौदह का वैल्यू दे रहा है तो चौदह गुने में चौबीस करेंगे तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा तीन सौ छत्तीस, यही राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल आता है उनसठ नंबर क्वेश्चन। उनसठ नंबर क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि झारखंड का घाटशिला किस नदी सॉरी किस खनिज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो जो यहाँ पे घाटशिला है ना, घाटशिला यहाँ पे तांबा के लिए प्रसिद्ध है, आप लोग इसको अच्छे से याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ करंट अफेयर है यहाँ पे साठ नंबर क्वेश्चन। साठ नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है कि नवंबर 2024 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2024 कहाँ पे आयोजन होने वाला है? तो ये जो नवंबर 2024 में भी आयोजन हुआ होगा, अभी हुआ नहीं है, ये जो होगा बाकू के अजरबैजान में होगा। आप लोग याद रखिएगा, आने वाले एग्जाम के लिए भी ये इंपॉर्टेंट है, अगर और भी कोई आप लोगों को एग्जाम्स देना है तो, क्योंकि अभी इसका जो आयोजन होने वाला है नवंबर 2024 में होने वाला है, आप लोग इसको याद रखिएगा। ठीक है, अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं। इकसठ नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है कि कौन सी नदी भारत और नेपाल के बीच सीमा बनाती है? तो जो भारत और नेपाल के बीच में सीमा बनाने वाली नदी है वो काली नदी है। आप लोग यहाँ पे करेक्ट करिएगा, बहुत सारे लोग यहाँ पे कोसी मारिएगा, ये कोसी यहाँ पे देखिएगा तो सीमा नहीं बनाती है, जो काली नदी है ये यहाँ पे सीमा बनाती है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। बासठ नंबर क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन सवाल पूछा गया था। ये अगर देखिएगा तो एनसीईआरटी में जब आप पढ़िएगा क्लास दस का बुक तो उसमें बहुत ही क्लियर तरीका से ये चीज़ दिया गया है कि सड़क प्रकाश का उपयोग आने वाला जो बल्ब होता है उसको हमेशा समानांतर क्रम में ही जोड़ा जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तिरसठ नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तिरसठ नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है कि विश्व का कौन सा देश अपने संविधान में गर्भपात का अधिकार सुनिश्चित करने वाला पहला देश बना है?
ठीक है, भारत में अभी गर्भपात करना बैन है, यानी कि कानूनन अपराध है, लेकिन ये जो फ्रांस है, फ्रांस ने अपने संविधान में संशोधन करके वहाँ पे एक ऐसा चीज़ लेकर आया है कि जो अपने स्वेच्छा के अनुसार वहाँ पे गर्भपात आप करा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ चौंसठ नंबर क्वेश्चन, चौंसठ नंबर में सवाल दे रहा है कि छब्बीस ग्यारह मुंबई आतंकवादी हमलों के दौरान अपनी भूमिका के लिए प्रसिद्ध डॉक्टर सदानंद दाते को मार्च 2024 में निम्नलिखित में से किस बल के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया था? तो जो उस समय यहाँ पे नियुक्त किया गया था वो एनआईए के प्रमुख इनको यहाँ पे नियुक्त किया गया था। अगर कि आप ऑप्शंस में देखिएगा तो यहाँ पे सीआरपीएफ दिया गया, ईडी दिया गया, बीएसएफ दिया गया, इनमें से अधिक दिया गया है, इनमें से कोई नहीं दिया गया, तो इनमें से कोई नहीं, बिल्कुल ये राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ई बिल्कुल ये करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, यहाँ पे मैथ का सवाल बहुत ही बेहतरीन सवाल है कि एक कमरा है, उसमें आठ मीटर लंबा, छः मीटर चौड़ा और दस मीटर ऊंचा है, तो कमरे में रखे जा सकने वाले सबसे लंबी खंभे की लंबाई क्या होगा? लाजमी सी बात है दोस्तों, अगर कोई रूम है, रूम में सबसे बड़ा खंभा कैसे रखा आएगा? अगर उसको हम डायगोनल रखते हैं रूम में कोई चीज़, तभी ना सबसे बड़ा से बड़ा आएगा। अगर ऐसे रखेंगे फिर भी छोटा आएगा, ऐसे रखेंगे फिर भी छोटा आएगा। तो इसका हम विकर्ण निकालते हैं, घनाभ का यानी कि विकर्ण निकालते हैं। विकर्ण क्या होता है? L square plus B square plus H square. तो आठ के स्क्वायर चौंसठ, छः के स्क्वायर छत्तीस और दस के स्क्वायर यहाँ पे कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा। यानी कि ये जो आएगा यहाँ पे दो सौ में रूट अंदर में आएगा, इसको करेंगे तो दस रूट दो यहाँ पे बिल्कुल ये करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट यहाँ पे आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल छियासठ नंबर क्वेश्चन देखते चलिए। छियासठ नंबर सवाल में क्या दिया गया है कि भारत के राष्ट्रीय पुस्तकालय ने अपनी यात्रा किसके उद्घाटन के साथ शुरू किया है? तो यानी कि भारत में जो राष्ट्रीय पुस्तकालय का जो प्रक्रम होता है कब से स्टार्ट होता है, जो सबसे पहली जो प्रक्रिया इसमें होती है कि मार्च 1836 ईस्वी में कलकत्ता पब्लिक लाइब्रेरी का यहाँ पे उद्घाटन होता है। उस समय के बाद से ही भारत में राष्ट्रीय पुस्तकालय का प्रचलन स्टार्ट होता है। आप लोग याद रखिएगा, जो कि सवाल पूछा गया था। ठीक है, सड़सठ नंबर सवाल देखिए कि प्रकाश की ओर पौधे के झुकाव का मुख्य कारण क्या है? प्रकाश की ओर जो पौधा किस लिए झुकता है? क्योंकि वह प्रोह के छायादार भाग की ओर ऑक्सीजन का विस्तरण करता है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ये करेक्ट होगा। एनसीईआरटी अगर कि आप क्लास दस पढ़िएगा तो ये सारा चीज़ वहाँ पे पढ़िएगा आप लोग। कुछ दिन में एनसीईआरटी का जब सीरीज स्टार्ट होगा तो वहाँ पे ये सारा चीज़ बहुत ही हम बेहतरीन तरीके से आप लोग को पढ़ाते चलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। अड़सठ नंबर क्वेश्चन, अड़सठ अड़सठ नंबर क्वेश्चन में देखिएगा दिया गया है, करंट अफेयर के सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा उन चार पायलटों में सही नहीं है, उन्हें दो हज़ार चौबीस पच्चीस के योजनाबद्ध अंतरिक्ष में इसरो के गगनयान मिशन के लिए अंतरिक्ष यात्री बनाने का प्रशिक्षण किया है। तो जितना भी नाम दिया गया इनमें से कोई भी नहीं है ये लोग। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल देखिए, बहुत ही बेहतरीन सवाल आपसे पूछा गया है। नेक्स्ट सवाल में क्या दिया गया है कि।
यहाँ पे दिया गया है कि सुब्रमण्यम और नायडू ने राहत कोष में कुछ पैसे दान किए। नायडू द्वारा दी गई राशि सुब्रमण्यम द्वारा दी गई राशि के 125 रुपये अधिक है, यानी कि जो सुब्रमण्यम ने पैसे दिए और जो नायडू ने दिए, वो नायडू जो है यहाँ सुब्रमण्यम से कितना 125 रुपये ये ज़्यादा दिए, तो यहाँ पे 125 हो गया। और ये दोनों धन का यहाँ पे जो योग है यानी कि 925 है, एन प्लस जो एस दिया गया है यहाँ पे कितना दिया गया है 925 रुपये दिया गया है। तो पूछ रहा है कि सुब्रमण्यम द्वारा धनराशि कितना दिया गया है, तो हम इसको एन को हटा देंगे, माइनस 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 कर देंगे, यानी कि minus two S is equal to कितना हो जाएगा माइनस आठ सौ पचास, यही ना होगा, ठीक है। अब यहाँ से ये, ये चला जाएगा, दो से अगर के हम इसको करेंगे तो कितना हो जाएगा चार सौ पच्चीस रुपये, ये बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा जो कि ऑप्शन नंबर ए में यहाँ पे दिया गया है आपका, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल में जैसे ही आइएगा, नेक्स्ट सवाल में दिया गया है कि जनवरी 2024 में जनवरी 2024 में देश के चुनाव आयोग के फैसले के खिलाफ पेशावर उच्च न्यायालय के एक फैसले द्वारा इमरान खान की पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ पार्टी को बहाल किया गया। चुनावी प्रतीक क्या था उनका, तो यानी कि पूछ रहा था, पूछ रहा है यहाँ पे पाकिस्तान के तहरीक इंसाफ पार्टी है, उनका चुनाव चिन्ह क्या है, कौन सा यहाँ पे चुनाव चिन्ह है, तो याद रखिएगा उनका जो चुनाव चिन्ह है क्रिकेट बैट है। ये इसलिए दिया गया क्वेश्चन क्योंकि कुछ दिन पहले ही ये न्यूज़ में बहुत ज़्यादा भारत में हेडिंग में था, आप लोग न्यूज़ वगैरह देखते होंगे, पेपर वगैरह पढ़ते होंगे, तो ये सवाल आप लोगों को बार बार मिले होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे 70 क्वेश्चन जो भी यहाँ पे 40 क्वेश्चन आपका थे क्लास 6 से 8 में, जो कि आपका एसएसटी हो चाहे 6 से 8 में कोई भी सब्जेक्ट हो, उसका जनरल पेपर तो सबका सेम ही रहता है। इस तरीके के सवाल पूछे गए हैं। अगर कि आप टी आर ई फोर का यहाँ पे तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग को ये सारा बातें ध्यान में रखना चाहिए कि किस तरीके का सवाल पूछा जा रहा है और कहाँ कहाँ से सवाल पूछा जा रहा है। जो नेक्स्ट वीडियो लाएंगे हम, जब एनालिसिस का वीडियो लाएंगे, स्ट्रेटजी का वीडियो लाएंगे, उसमें और अच्छी तरीके से हम बताएंगे कि आखिर में आप लोग जो टी आर ई फोर का जो तैयारी कर रहे हैं उसको किस तरीका से यहाँ पे तैयारी करना चाहिए, ठीक है। तो क्लास अगर के अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसका जो भी पी डी एफ्स होंगे आप लोग जाकर टेलीग्राम से वहाँ पर इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाय बाय।